तो आज की इस वीडियो में चर्चा करने वाले खाकी दा बिहार चैप्टर वेब सीरीज के बारे में वैसे आप थमनेल और टाइटल देखके तो समझी गए होगे कि किसके बारे में चर्चा होने वाले फिर भी सोचा कि वीडियो को थोड़ा लेंटी बनाने के लिए इतना बोली देते हैं टोटल इस सीरीज के अंदर साथ एपिसोड हैं और हर एपिसोड की जो लेंट है वो तकरीबन 45 मिनिट के आसपास है अब टाइम कैलकुलेट कर लेना कि ये पूरी सीरीज देखनी है तो आप लोगों कितना टाइम देना पड़ेगा वैसे इस सीरीज का नाम है तब बिहार चैप्टर खाकी तब बिहार चैप्टर ओविसली ऐसा फील हो रहा है मुझे फील हो रहा है शायद आपको फील ना हो कि एक और कोई चैप्टर बना दें उसके उपर ऐसी सीरीज लेके आ जाए कैर जब इस सीरीज का ट्रेलर रिलीज हुआ था मुझे बहुत धमाकेदार लगा था क्योंकि खुन कराबा फुल ओन बिहार के अंदर जो तीजी हमें देखने को मिल रही थी वो ट्रेलर के अंदर थी और बहुत जादा मुझे वो पसंद आया था तब मैंने सुचा था यह सीरीज आएगी तो इसको मैं देखूंगा और एटलिस इसको मैंने देखा अभी नहीं बहुत टाइम हो गया मतलब कुछ दिन हो गया है इस सीरीज को देखे हुए टाइम आप मिला है वीडियो बनाने का तो मैं आप लोगों के लिए वीडियो मैं बना रहा हूँ तो इस सीरीज के अगर स्टोरी के अगर हम चर्चा करें तो बिहार का एक Most Wanted Criminal मतलब जो इस सीरीज के अंदर टाइम दिखाया गया है उस टाइम में एक चंदन मानतों नाम का एक व्यक्ती बहुत जादा फेमस हो गया था अपने गलत काम की वज़े से जैसे वो दबंगई दिखा रहा था हम उसको पकड़ा जाता एक IPS के द्वारा तो ये जो सीरीज है इसी की स्टोरी हमें दिखाती है और सबसे अच्छी बात सबसे बढ़िया बात जो मुझे इस सीरीज के लगी कि सारी जो चीज़े है वो रियल स्टोरी है मतलब ऑविसली जो मेकर्स हैं उन्होंने थोड़ा बहुत मिर्च मसाला डाला होगा इस सीरीज को इंटरस्टिंग बनाने के लिए लेकिन ये एक रियल स्टोरी के उपर दारी तो आपको बहुत सारी चीज़ें आपको इसमें देखने को मिलेंगी कि एक IPS officer कैसे criminal को पकड़ता है कैसे कैसे वो technique लगाता है बहुत जादा मज़ा आने वाला है जो मैंने वो सब चीज़ें देखी जैसे IPS officer का दिमाग काम करता है जो वो उस criminal को पकड़ने के लिए बहुत मतलब दिल garden garden होगे और यहां पर ऐसा नहीं कि IPS officer के पास सब चीज़ें होती है और वो ऐसी कर देता है नहीं उसको भी बहुत चीज़ों का सामना करना पड़ता है एक जैसे इस सीरीज के अंदर मुझे देखने को मिला कि एक टाइम ऐसा आता है कि वो यह सोचता है एक IPS officer जो इसमें देखने को आमित लोड़ा जी है वो इसके अंदर है तो उन्होंने एक टाइम ऐसा दिखाया गया कि उनकी लाइफ में उन्होंने सोचा कि यार क्यों ना मैं अपनी यह जो भी मतलब ही जो profession है यानि जो IPS का काम है वो ही मैं छोड़ दूँ तो ऐसा situation हमारे सामने जब आती है IPS के सामने तो उसको कैसे handle करता है उसके family जो है वो उसको कैसे support करती है वो भी हमें देखने को मिलेगी इसके अलावा जो बिहार के अंदर जो जाती का एक card कहला जात इसली उची जाती नीची जाती यह सब चीजे हैं वो इस सीरीज में देखने को मिलेगी फिर politics में कैसे इनका यूज किया जाता है वो बहुत भकूवी से हमारे सामने रखी गई है यह नहीं कि केवल क्रिमिनल का ही बहुत सारे angles हमारे सामने आते हैं इस सीरीज में बहुत मुझे याद है साड़े छे घंटे के आसपास मैंने इसको टाइम दिया था पर्फॉमेंस के अगर मैं बात करूं तो देखो यह पर्फॉमेंस हर एक कलाकार नों बहुत बखूबी से बहुत इमानदार इसे नहीं मतलब उनका जो एक्षेंट है उनका behavior है बहुत अच्छे स हमारे सामने उभर कर आया है इस सीरीज मतलब आप देखोगे तो लगेगा यह नहीं किया रहे यह पर्फॉमेंस है जैसा मतलब रियल ही चीज़ें आप देख रहे है और रियलिस्टिक चीज़ों के उपर वहां पर फोकस किया गया है बहुत अच्छा लगा है मतलब आप इ एक एपिसोड आता है उसके अंदर चंदन मानतों और जो अमित लोड़ा है आपस में बैट कर बात कर रहे होते हैं तो यहां पर जोनकी कानवर्शेशन होती है वह बहुत जबरदस्त है बताने का मन तो है लेकिन यह मैं आप लोगों को स्पोईलर नहीं देना चाहता क्यों कुछ जानने को मिलेगा कैसे पुलिस काम करती है कैसे प्रेशर उनके उपर आता है क्रिमिनल के उपर यहां पर जो एक यहां स्टोरी दिखाई गी है वो कैसे उबरता है तो उसके उपर भी फोकस किया गया हाँ अब अगर नेगेटिव चीज़ों के उपर मैं बात करूं द इसमें जो टाइम गैप आता है एकदम से टाइम कहीं और होता है फिर कुछ और दिखा दिया जाता है तो वो डिसकनेक्ट कर देती है इस सीरीज से तो यह बच्चों के लिए तो वैसे भी नहीं है मैं आप लोगों को रिकमेंटिट जरूर करूँगा एक बार इस सीरीज को आप जरूर देके मेरी तरफ से इस सीरीज को मैं देना चाहूँगा 8 out of 10 अगर आप लोगों ने खाकी वेब सीरीज देख रही है तो प्लीज कॉमेंट करना कि आप लोगों कैसे लगी नहीं देख